हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लर्न करने वाले हैं अपने ग्रामर का एक नया टॉपिक जिसका नाम है intonation. intonation के साथ साथ टोन ग्रुप कितने होते हैं या फिर intonation कितने प्रकार की होती है और टॉनिक सिलेबल किसे कहते हैं। देखने में जितना मुश्किल लगता है ये उतना मुश्किल है नहीं, ये बहुत आसान है। पेपर में इसमें पूछे जाते हैं कम से कम पाँच छः सेंटेंसेस, लेकिन जब इसको लर्न कर लोगे तो एक भी सेंटेंस ऐसा नहीं होगा जो आपको ना आए। सबसे पहले तो हम क्लियर करते हैं कि जो ये intonation है ये होता क्या है। intonation उतार चढ़ाव होता है हमारी वॉइस का जब हम बोलते हैं तब। आप सभी ने नोटिस किया होगा कि बिना कि हम जब बोलते हैं, बातचीत करते हैं, उसमें ऐसे नहीं कि हम हमेशा एक ही लहजे में बोलते रहें। हम अपने मीनिंग को कन्वे करने के लिए वॉइस में बहुत उतार चढ़ाव लेके आना पड़ता है, उसी को क्या कहते हैं, intonation. Intonation is rise and fall of voice. Voice का, आवाज़ का जो उतार चढ़ाव है स्पीकिंग, बोलने में, टू गिव डिफरेंट मीनिंग, अपने अलग अलग अर्थ देने के लिए, उसी को क्या कहते हैं, intonation कहते हैं। जैसे तुमने एक ही सेंटेंस हो और उसका कहने कहने का तरीका अलग हो जाए, जैसे he is reading, is he reading, आपको पहले वाले में पता चल गया कि सिंपली बताया गया कि वह पढ़ रहा है, लेकिन दूसरे में intonation की वजह से, उतार चढ़ाव की वजह से ही आपको पता चल गया कि उसमें क्वेश्चन पूछा गया, कि जैसे ऐसे पूछा गया हो कि वो पढ़ रहा है, यानी कि उसमें क्वेश्चन उसमें क्वेश्चन है कि शायद उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या वह पढ़ रहा है, क्या नहीं आया, लेकिन उसमें जो intonation है, जो हमारा लहजा है, उतार चढ़ाव है, वही ये चीज़ स्पष्ट कर देता है। टोन ग्रुप कितने होते हैं, आपके ये आएंगे नहीं, डेफिनेशन नहीं आएंगे, समझाने के लिए बताई गई हैं। टोन ग्रुप भी ऐसे पूछे नहीं जाएंगे, आपको सिर्फ सेंटेंस दिए जाएंगे और उसमें कहेंगे कि इसमें फॉलिंग टोन कौन सी और राइजिंग टोन कौन सी है, इसमें आप मार्क करो, निशान लगाओ। चार तरह की टोन होती है। फॉलिंग, जिसमें फॉलिंग टोन का मतलब वॉइस का फॉल होना, धीमा होना। राइजिंग, वॉइस का ऊंचा होना, तेज़ होना। The falling rising, पहले फॉल होना फिर राइज होना, पहले नीची आवाज़ होना फिर ऊंची आवाज़ होना, इस तरह से भी समझ सकते हो। The rising falling tone, पहले राइज होना फिर फॉल होना, ये चार हैं, लेकिन आपके लगभग इन्हीं दो में से, फॉलिंग और राइजिंग में से ही सेंटेंसेस पूछ लिए जाते हैं, वो भी बिल्कुल आसान। एक तीसरा और था टॉनिक सिलेबल क्या होता है, ये बहुत बार पूछ लिया जाता है। टॉनिक सिलेबल, सिलेबल का आपको सभी को पता है कि जो भी एक वर्ड होता है वो किससे बना हुआ हुआ होता है? अगर उसको फोनेटिकली हम देखें, बोलने के हिसाब किताब से देखें, स्पीकिंग के हिसाब किताब से देखें, तो किससे बना हुआ होता है? वो सिलेबल से बना हुआ होता है। जैसे उसके पार्ट्स हो जाते हैं बोलने में, हम एक सांस में एक साथ नहीं बोल पाते। एक सांस में जितने फनी बोले जाते हैं एक साथ, उनको एक सिलेबल कहते हैं। ईज़ के हिसाब से, आराम के हिसाब से। जैसे इस वर्ड को बोलते हैं तो आप इसको बोल के देखोगे तो तुरंत समझ जाओगे, ध्यान दोगे तो थोड़ा सा, कि इसको बोलने में भी टू पार्ट्स हो जाते हैं, टीचर, टीचर, टीचर। तो इसका मतलब यहाँ पर दो सिलेबल हैं। तो टोनिक सिलेबल वो होता है जिस सिलेबल पर टोन चेंज हो जाए। अभी अभी पढ़ के आए हैं ना हम, जिस सिलेबल पर टोन चेंज हो जाए उसको हम क्या कहते हैं? Tonic syllable. The syllable at which the tone या पिच, टोन को ही पिच भी कहते हैं, चेंज्ड, जहाँ पर वो सिलेबल जहाँ पर tone and pitch of the voice, tone and pitch of the voice change हो जाए, the tone and pitch of the voice change हो जाए, उसको हम क्या कहते हैं? Tonic syllable. ये हम आगे पढ़ेंगे और अच्छे से एग्जाम्पल के थ्रू। सबसे पहले जो टोन हम पढ़ेंगे वो है फॉलिंग टोन। फॉलिंग टोन का जो मार्क होता है, निशान होता है, चिन्ह होता है, वो इस तरह का होता है। ये एक बार अगर आपको वीडियो से दो तीन बार रिवाइज करोगे तो बहुत ज़्यादा आसान है ये। In simple statements which are without emotions, साधारण कथनों में जिसमें किसी तरह की कोई भावनाओं को व्यक्त नहीं किया गया हो, उनमें फॉलिंग टोन का यूज होता है। It's ten o'clock, clock है, इसके यहाँ पर जो निशान है वो किसका है? फॉलिंग टोन का है। इसका मतलब क्लॉक पे आने पे हमारी वॉइस में फॉल होगा। It's ten o'clock. I have a lot of students, students पे भी वॉइस का फॉल हुआ। आपको ये फॉलिंग टोन इसी निशान से, इसी मार्क से दिखानी है और अपनी तरफ से कुछ भी ऐड करना नहीं होता। The house is empty, the water is cold. और एक और है इम्पोर्टेंट जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, गुड मॉर्निंग। तो ये थे फॉलिंग के। इस तरह से आपको लर्न कर लेना है कि इनमें फॉलिंग, क्योंकि इनमें किसी भी किसी भी तरह की कोई इमोशंस नहीं होती। नेक्स्ट है डब्ल्यू एच वर्ड क्वेश्चंस में भी फॉलिंग टोन का यूज होता है। Why did you do it, why पे स्ट्रेस आएगा क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है, पूछा गया है क्यों। और उसके बाद did helping verb है, जो मेन वर्ब होती है उस पर कौन सी टोन आएगी? फॉलिंग टोन। कभी ये तुम कंफ्यूजन में हो जाओ कि कहाँ पे लगा स्ट्रेस, पता ही नहीं चल रहा। जो मेन वर्ब है, जैसे इसमें डू है मेन वर्ब, इसमें कमिंग है, इसमें गेट है, इसमें मटरिंग है, तो जो मेन वर्ब है उस पर आएगी और एक डब्ल्यू एच क्वेश्चन पे आएगी। ज़्यादा और दिमाग लगाने की ज़रूरत है ही नहीं।
Why did you do it, when are they coming, how will they get here, what are they muttering about. तो यहाँ पर यानी कहने का क्या मतलब होता है कि जो भी डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होने वाले सेंटेंसेस हैं उसमें डब्ल्यू एच क्वेश्चन पे स्ट्रेस लगा देना इस तरह से, और उसमें जो मेन वर्ब होगी वो कौन सी, जैसे चाहे वो गेट हो, चाहे कमिंग हो, हेयर हो, वहाँ पर हम फॉलिंग टोन का इस तरह से यूज कर देंगे। हमारा नंबर पक्के। नेक्स्ट है कमांड में। कमांड के साथ साथ जो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस होते हैं जिसमें हमारी सडन फीलिंग्स दिखाई जाती हैं, sudden feelings of surprise, happiness, pain, excursion, खुशी की दिखाई जाए, कुछ भी सडन फीलिंग्स होती हैं उसमें एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में, तो उसमें भी किसका फॉलिंग टोन का यूज होता है। जैसे do as I से, यहाँ पे फॉलिंग है से के ऊपर। कम here, here के ऊपर भी क्या है, यहाँ पर फॉलिंग टोन है। लास्ट में ये तुम ध्यान रखो कि जो भी, एक और भी ध्यान रखने की बात है कि जो फॉलिंग टोन आ रही है वो कहाँ पर आ रही है, लास्ट में आ रही है। ये तीसरा जो सेंटेंस है वो एक्सक्लेमेटरी का एग्जाम्पल है, what a beautiful flower. Next tone है हमारी राइजिंग टोन। राइजिंग टोन में आप समझ गए होंगे जहाँ पे हमारी वॉइस या जो पिच है, वॉइस की पिच वो क्या होती है, राइज होती है, आवाज़ थोड़ी सी ऊंची होती है, इस तरह से भी समझ सकते हो। इसका प्रयोग भी किन किन सेंटेंसेस में होता है वो हम इसमें लर्न करेंगे। आसान है, बेहद आसान है ये भी। इन इनकम्प्लीट सेंटेंसेस या स्टेटमेंट्स, ऐसे कथन या वाक्य जो इनकम्प्लीट है वहाँ पर किसका यूज होगा, राइजिंग टोन का, यानी जो आवाज़ है वो लास्ट में ऊंची हो जाएगी। जैसे यही एग्जाम्पल पहले वाले में थे लेकिन उनमें सेंटेंस कंप्लीट थे, इनमें सेंटेंस का जो अर्थ है वो चेंज हो जाता है। जैसे it is ten o'clock, यहाँ पे कहने का ये मतलब है कि दस बज गए हैं या अभी तक इसका कुछ काम बाकी है, या दस बजे से कोई ना कोई ऐसी चीज़ बाकी है जो अभी तक नहीं हुई, सिंपली टाइम नहीं बताया गया है। जैसे कि ये ऐसे कहें कि दस बज गए हैं, ये काम अभी तक नहीं हुआ, तो इस तरह से इनकम्प्लीट है, कुछ चीज़ें बाकी हैं अभी कुछ कहना, तो इस तरह की इनकम्प्लीट होंगी। वहाँ पर लास्ट का जो वर्ड है उसमें क्या आएगी, राइजिंग टोन आएगी। राइजिंग टोन का ये निशान है, निशान में तुम ये जो मार्क हैं उनको लर्न करने में कोई भी गड़बड़ मत करना, क्योंकि अगर तुम राइजिंग का फॉलिंग और फॉलिंग का राइजिंग में कर दोगे तो, तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। The house is empty, यहाँ पे the house is empty कहने का मतलब है कि यानी ये घर खाली है और पता नहीं कितने दिन खाली रहेगा, यानी जो इसका कुछ और मीनिंग है, सिर्फ ये बताने का ये मतलब नहीं है कि घर खाली है, इतना ही इसका अर्थ सीमित नहीं है। अगर हम यहाँ पर राइजिंग टोन और सेंटेंस इनकम्प्लीट है तो इसका मीनिंग और भी ज़्यादा है। ये फ़र्क होता है राइजिंग में और राइजिंग में और फॉलिंग में।
The water the water's cold, कहने का मतलब ये कि वाटर कोल्ड है, नहीं नहाया जा सकता इसमें, नहीं पिया जा सकता इसको, यानी कि सिर्फ ये बताया नहीं गया बल्कि इसका मीनिंग और भी आगे है। इसी वजह से इसमें कौन सी टोन का यूज होगा, राइजिंग टोन का। जो सिर्फ बताया गया वही इसका अर्थ नहीं है, और भी आगे। ध्यान रखना वर्ड के यहाँ पर इस तरह का जो निशान होता है उसको राइजिंग टोन का मार्क कहा जाता है। In questions which demand an answer yes और नो, दो तरह के क्वेश्चन होते हैं, एक तो डब्ल्यू एच वाले अभी अभी पढ़ के आए हैं जिसमें फॉलिंग का यूज होता है, और दूसरे होते हैं जो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं, जैसे what is your name, तो इसमें आप नाम बताओगे, अपना नाम, जो भी नाम है आपका, रीमा, रोहन, जो भी नाम है वो बताओगे। सिर्फ डब्ल्यू एच क्वेश्चन में आप हाँ और ना में जवाब नहीं दे सकते, लेकिन जो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं, इज़ है, एम है, आर है, डू है, डज है, हैज़ है, हैव है, इनसे शुरू होने वाले जो भी क्वेश्चन होते हैं उनका जवाब आप यस और नो में दे सकते हो। जैसे are you coming, क्या आप आ रहे हैं, तो उसमें आप आना है तो यस कह दोगे, नहीं आना है तो नो कह दोगे। तो जो राइजिंग टोन है उसका यूज हम yes no question, yes no वाले क्वेश्चंस में, या फिर ऐसे कहें कि जो सेंटेंस या फिर जो क्वेश्चन हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं उनमें करते हैं। Are they coming, rising है ये। Has the film started yet, have you seen my younger sister, have you seen my younger sister. तो यहाँ पर ये हैज़ है और आर से शुरू होने वाले हैं, तो इनमें लास्ट में किसका यूज हुआ है, rising intonation या फिर राइजिंग टोन का। डब्ल्यू एच क्वेश्चंस में भी इसका प्रयोग होता है, लेकिन वहाँ पर एक चीज़ और ऐड हो जाती है। वहाँ पर जो कहने का तरीका होता है या तो वो दोस्ताना फ्रेंडली होता है या फिर उससे इमोशंस जुड़ी हुई होती हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, how is your mother, तुम्हारी माँ अब कैसी है, यहाँ पे इमोशंस आ गई। Why didn't you come and see me, तुम क्यों नहीं आए और मेरे से क्यों नहीं मिले, यहाँ पर फ्रेंडली तरीका है, इसी वजह से याद रख लेना। डब्ल्यू एच जो वर्ड है वो और जो मेन वर्ब है वो, यहाँ पे ये मेन वर्ड है जहाँ पर क्या आई है rising intonation और यहाँ पे क्या आया है स्ट्रेस। दो तीन बार वीडियो रिवाइज करोगे चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, मुश्किल नहीं है। एक राइजिंग का ही यूज होता है पोलाइट रिक्वेस्ट में, पूछा जाता है ये बहुत बार। पोलाइट रिक्वेस्ट जिसमें हमारा विनम्र निवेदन होता है, उसमें would you open the door, would क्या आया है स्ट्रेस, ओपन क्या आया है और डोर में जो है वो टोन कैसी हो रही है, राइजिंग, इस तरह से लिख दोगे। प्लीज़ सिट डाउन, ये भी पोलाइट रिक्वेस्ट है जिसमें आया है ये rising, please sit down.